हलो फ्रेंज हाई गुडिविनिंग एंड विल्कम टो मैं चैनल एम थिक मोना वर्लपी तो दोस्तों कैसे है आप लोग आप लोग बहुत बहुत अच्छे हो और मैं भी थीक हूँ दोस्तों एक बार फिर से लेके आए हूँ आप लोगों के लिए मॉटिवेशनल वीडियो त तो दोस्तों चेले वीडियो शुरू करते है आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है गुस्सा यान की हमें गुस्सा क्यों आता है और हमें गुस्से को कैसे कंट्रोल करना चाहिए क्योंकि गुस्सा ही हमारा एकदम बहुत ही क्लोजस एनिमी है जो कि हमारे साथ ही रहता ह तो दोस्तो आज का टॉपिक यही है, दोस्तो गुस्ता तो सब को आता है, ऐसा कोई भी इंसान आज तक नहीं मिला या नहीं होगा कि किसी को गुस्ता ना आता होगा, हाँ, हर किसी को कम या जादा, वो डिफरेंस है, बट गुस्ता सब को आता है, बट उसको हम लोग कैसे ही इसीलिए दोस्तों गुस्ते को हमेशा काबू में रखो और गुस्सा हमेशा जब भी आए तब क्या क्या कड़ों वो भी आज में बताने वाले हो दोस्तों आप लोगों निशायद यह सुने होंगे कि जब आपको गुस्ता जादा आए तो आप एकदम जोर-जोर से अपना सास लोग यानि कि अपनी जोर-जोर से आप लोग ऐसे ब्रेट को मतलब जो आपका जो सास लेना उसको बाहर निकाल कि आपको ऐसा लिखते है कि आपका जो रियक्शन है उस टाइम ऐसा हो जाते है कि हम क्या बोल रहे हैं हमें पता नहीं चलता जो यह निगरिवीटी बाती हमारे दिमाग भी घुल जाते हैं जो हमें गुस्ता आ जाता है हमारे जो दिमाग है ना उसमें हमें जो बहुत सारे इतने सारे निगेरी मतलब बाते कह जाते हैं, इतने सारे निगेरी मतलब बाते कह जाते हैं, इतने सारे निगेरी वोड कह जाते हैं कि हमें तब पता नहीं चलता, बट उसके बाद जब हम लोग रियलाइस करते हैं कि हमने यसा क्यूं कहा, हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए दा क् अगर हम शान दिमाग से उसे सोचेंगे, उसे हम लोग एक अच्छी तरह उसको रिप्लाइ कर सकते हैं, या अच्छी तरह समझ कि दूसरों को भी हम लोग समझा सकते हैं, पर जब गुस्सा आता है, तब क्या होता है, अपनी आप में कंट्रोल चला जाता है, इसलिए दोस्तो हमेशा अपनी गुस्से को कंट्रोल करना सीखो, हमारा क्या होता है, हम जब छोटी से, मतलब अगर हम लोग छोटी थे, उस तब से अगर हमारा दिमाग भी अगर गुस्सा मतलब भड़ा रहेगा, तब क्या होता है, हम लोग जब बड़े होते हैं, तब गुस्सा और भी ज होना चाहिए कभी कभी ऐसा हो चेता है हमारा environment ऐसा रहता है कि हम लोग अपने जो गुस्सा है ना उसमें related होता है बहुत सारी लोगों का ऐसा related है जो अपने childhood memories हो या किसी भी कुछ memories हो जिसमें उसका गुस्सा related है और कुछ भी बात अगर आप कहते हो तो वह negativity सेंस में लेकर आपको गुस्सा करेगा आप जितना भी उससे मतलब close नहीं हो फिर भी आपको वह ऐसे कुछ बाते कह देगा पार्मी वह पच्टा आता है बट सामने वाले को इतना मतलब गलत करी के से बोल देता है कि पार्मी उसको कि उसको कितना हर्ट हुआ होगा तो इसके इसके लिए आपको मैं आज टीन उपाए बताने वाले हो जो है आप अपना सास जोर जोर से लो यानिकी ब्रेच जो आपका ब्रेच है ना इसको जैसे मतलब आप अंदर से सास लो और अपने मुझसे सास छोड़ो ऐसा सोचो की मैंने जो मतलब मेरा जो गुस्ता है जितना भी अंदर में जितना भी मेरा निगिरी फीटी है उसको मुझे पाहर निकालना है ऐसे आप 10 बिजबार करो देखना आपका जितना घुस्ता है आपका एकदम कम होके 30% 20% में आ जाएगा और ऐसे ही आप जादा उसको कंट्रोल करोगे उतना वो कम हो जाएगा और जब कम हो जाएगा आप किसी को गलत कहने के लिए आप सोचोगे भी नहीं जब आपको गुसा आएगा उसी ताइम आप लो रिप्लाइ करने से अच्छा है अच्छा है आप थोड़ी डेर अपने आपको शांग करके थोड़ी दोड़ जाके बैठके सोचों की मुझी कुसा आ रहा है मैं इसको कैसे कंट्रोल करो जोड़ जोड़ से अपनी सासे लो अपनी जो ब्रेंटी है ना जो अपना जो मतलब अंदर से जितना भी गलत मतलब ह हमारा जो थिंकिंग है जो निगिदिवीटी है जो मैं उसको गलत कहना चाहता हूँ या चाहती हूँ उसको मुझे दोड़ करना है और उसको दोड़ करने के लिए ऐसा अगर आप करोगी तो आप लोग को जरूर इसका रिजल्स जरूर मिलेगा और आप जब दस बेसबार् एकना आपका गुस्ता धीरे धीरे शांत होता नजर आएगा ये था फ़र्स्ट सेकेंड है आप अपने जो में के रिवूर्स रिस सलुएशन यानि की इसका एक बहुत अच्छा एक्सामपल है जो की महत्मा गांदी से रिलेटिद है महत्मा गांदी जब अफ्रीका चल जा अच्छा ये रिशरुशन गाई चाप मढर महत्मा गांदी जी ने तब ये रिशरुशन सोचा था कि मुझे तुम लोगों ने जैसे इस प्लेटरूं से बाहर निकाला है मैं तुम्हें इस हमारे जो डेश ये उस देश से आप तुम लोग को बाहर निकाला लोगा और उस यह करके लिखाया इसलिए दोस्तों उसने जो निगेरी वीडिया उसको पॉसितिव से लिया और फू पॉसितिव की सोच के उसके वज़े से आज हम लोग यहां पे आजार हैं हमारे जो यह जो आप लुग जाते हो कर जो फिप्लेंग आगर साने वारा है स्वालिंता डिवर्स यानि कि आज उनके वज़े से हम लोग स्वाधिन हैं कि इसके लिए हमेश्या उन्ही तड़ा हमें बड़े-बड़े लोगों से हमें सीखने को मिल जाए ini हमारे ऐसा हो जाते हैं हम लोग बहुत अच्छी इंसान होतें पर हमारे पीछ में ऐसी कुछ कमिया या इसी कुछ IF जिसके वज़े से मदलब होटी नहीं है ऑन रजाती है एंवारमिन के वज़े से हमारी जो गुस्टा है हम उसको अगर हम काबो में ना रख पाए तो हमारी जो भी फ्रेंस हो जो भी अपनी हो सब लोग हमसे दूर हो जाते है क्योंकि ऐसा होता है कि हम उन्हें इतना मतलब गलत ट्रीट करते है इतना behavior हमारा इतना गलत हो जायता है कि कोई भी हो वो लोग को भी hurt होता है तो इसलिए अपनी जो गुस्ता है उसको control करना चाहिए और हमेशा इन बड़ी लोगों की आत्मकता पढ़नी चाहिए तब आपको समझ में आएगा कि आपको कैसे अपने life को और भी आगे बढ़ाने के लिए कितना इजी उपाय है और कितना भी हमारे बीच निगेरिवीटी है उसको भी कैसे हम लोग दूर कर सकते है तो रोज तो यह था second अभी है third जो हर दिन को आप लोग एक मतलब हम लोग जैसे हर दिन मतलब करते हैं फगवान जी के नाम पर यह कुछ पूजा है कोई कुछ है तो हम लोग फास्तिंग करते हैं वही वाला ब्रत हमें एक दिन अपने गुस्ते के लिए करना है क्योंकि हमें उस दिन का ब्रत का नाम होगा शांती बनाय रखने वाला ब्रत यान कि कैसे हम लोग एक दिन शांती बनाए रख सकते हैं, यानकि कैसे हम लोग अफिर दिमाग को शांत रख सकते हैं, हम लोग कैसे डूसरे को गुसा ना करके रख सकते हैं, अगर हमें कोई कुछ कह भी देता है, तो हम कैसे उसका रिप्लाइ गलग तरीके से नहीं, उसको पॉजिटिव लेके, हम लोग कांट्रोल करने जीए जोरी होता है, क्लग हमें एक आप हमसे बीच क्तरोंने बहुने बसकती हैं, कि अगर हम लोग पॉजिटिव बिहविर नहीं करेंगे, इक तायम है कि हमारे बीहविएर सें बहुत लोग हमसे दूर हो जाते हैं, तो इसे लिएकहते गुस्से को हमेशा काबो में रखना और गुस्से को कभी भी इतना भी मतलब होने मत देना कि आप लोग उसे अपने दूर हो जाए। हाँ गुस्सा सभी को आता है पर गुस्से को कंट्रोल करने का यह जो तीन तरीका है वो जरूर करना और हमेशा आप लोग ऐसे बड़े बड़े जो हमारे महापुरुष थे जो महात्मा गाली जी वैसे ही बहुत सारे लोगों के आप लोग आत्मकथा परना उनकी जो अधना चैशा आइन तो अश्या छोता है पर हम लोग जब बढ़ाए का साथ देगे तो हमएं साथ सिर्फ नेगेटिविटी होगा हमारे साथ सिर्फ बढ़ा होगा हमसा पॉजव हमि dish के साथ रहेंगे तब जितना भी बुरा हो हमें कभी कोई हमीं तच भी नहीं कर पाए क्योंकि हम लोग positive सोचेंगे तब कोई गुसा हमें कुछ कर ही नहीं सपाएगा इसलिए दोस्तों हमें सा positive सोचो positive thinking के साथ आगे बढ़ो और do so के साथ भी positive behavior करो कुछ भी अगर आपको गुसा आता है तो मैंने जो कहा वो सब करो और साथ में आप लोग meditation हमेशा morning को meditation करो आप लोग ऐसे भगवान का किताब तब पढ़ो आप लोग को देखना अपने जो माइंड है ना जितना भी गुसा या कुछ भी अगर भड़ा हुआ है अंदर वो सब बाहर निकल के चला जाएगा और आपका जो मन है ना वो एक strongly positive एक जो मतलब लुकसान होता है वो हमारे खुट के बीछ होता है तो इसलिए दोस्तों अपने आपको अपने आपकी जो गुसा है उसको कंट्रूल करना सिखो अपने आपको शांत रखो और अपने जो environment है वो भी हमीशा सांत रहेंगे तो दोस्तों आज का वीडियो का टोपिक यही था ओके फ्रेंज थैंक यू अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक और कॉमेंट्स जलूर कर देना कैसा लगा पुताना मत भूलना ओके फ्रेंज थैंक यू बाबाई एंड गुट नाइट